तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैं कई लोगों के घर पर विज़िट करता हूँ और तरह तरह की जो प्रॉब्लम्स होती हैं ना, लोग अक्सर बोलते रहते हैं कि मेरे घर पे ना गिलहरियाँ आ रही हैं और जितने भी सीड्स हम लगाते हैं, पेड़ पौधे लगाते हैं, वो बिल्कुल बर्बाद कर देते हैं, काट काट के नष्ट कर देते हैं और बिल्कुल गार्डनिंग हम तो बिल्कुल कर ही नहीं सकते हैं, नेट लगाते हैं, क्या कुछ नहीं करते हैं गिलहरियों को रोकने के लिए। तो मैं ये प्रॉब्लम लेके ना आया सीधा Pravin Mishra जी के पास, उनको बोला कि भाई ये प्रॉब्लम आ रही है लोगों को, इसका सॉल्यूशन क्या है, थोड़ा इसके बारे में बता दीजिए। तो इन्होंने बड़ा ही आसान सा फॉर्मूला बता दिया तो बिल्कुल आपको किचन से आपको दो दो चार सामान लेना है और आपका ना बिल्कुल काम आ जाएगा, गिलहरियाँ बिल्कुल दूर रहेंगी आपके छत से। तो डिटेल में होने वाला है ये वीडियो, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। आप अगर गार्डनिंग ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं Pravin Mishra जी को, और कई सारे नए बैचेस हर मंथ स्टार्ट होते रहते हैं, तो आप इनको कांटेक्ट कीजिएगा तो वो डिटेल्स आपसे शेयर कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
सम्मानित नागरिकों नमस्कार, मैं Pravin Mishra पुनः उपलब्ध हो गया हूँ Delhi Dudes YouTube channel पर। बहुत सारे हमारे गार्डनर बहुत सारी चुनौतियों को सामना करते हुए हमें कमेंट देते रहते हैं कि उनके घर में बहुत सारी इस तरह की चुनौती है जो कि वो अचानक से देखते हैं या लगातार देखते रहते हैं, लेकिन बात ये होते रहती है कि इनको कैसे दूर किया जाए। तो उन दूर करने के तरीकों में हम लोगों ने घरेलू तरीके को अपनाते हैं जिससे कि हम लोगों को कोई ज़्यादा नुकसान ना हो।
हम्म।
इन सारी चीज़ों को समझने के बाद हम लोगों ने कुछ जानकारी इकट्ठा किया है और उसे प्रैक्टिकल भी किया है, जो कि आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ।
ठीक है।
आज बात चलेगी कि गिलहरियों को अपने छत से कैसे दूर किया जाए, और हम लोगों ने एक प्रयास किया है कि जिससे गिलहरियाँ थोड़ी डाइवर्ट हो जाती है, और ये भी देखा गया है कि गिलहरियों के आने का जो ट्रेंड है वो कम होने लगा है।
हम्म।
तो आइए आज साझा करते हैं कि वो क्या कुछ चीज़ें हैं जो कि हम गिलहरियों को थोड़ा डाइवर्ट कर सकते हैं।
हम्म।
यूँ तो गिलहरियाँ भी पर्यावरण मित्र है और बीज को वो इधर-उधर ले जाकर ऐसे जगह में छोड़ देती है जहाँ से हमारा पर्यावरण बना रहता है। लेकिन यही सारी चीज़ जब हम अपने अर्बन गार्डनिंग में देखते हैं तो अर्बन गार्डनिंग के चैलेंजेस में एक चैलेंज ये भी है कि गिलहरियाँ हमारे घर में आकर सीड्स को वो डिस्टर्ब करती हैं और हमारे फसल पर उसका असर देखा जाता है। तो घरेलू तकनीक से हम लोग ये बताने जा रहे हैं कि गिलहरियों को हम लोग कैसे डाइवर्ट करेंगे और ये वीडियो आप तक पहुंच जाए तो बहुत अच्छा लगेगा। अब तक वीडियो देखते हैं आप, बात करते हैं देसी तरीके से, तो उनमें से शामिल है कि सबसे पहले एक लीटर पानी लेंगे और एक लीटर पानी में हमने डालना है लगभग आधी चम्मच के आसपास हल्दी।
हम्म। अच्छा।
आधी चम्मच हल्दी हम लोग डाल देंगे और आधी चम्मच हल्दी डालने के साथ ही हम लोग क्वार्टर चम्मच लगभग काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे।
हम्म। ठीक है।
क्वार्टर चम्मच काली मिर्च का पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी डालने के बाद हम लोग इस तरह का एक घोल तैयार करेंगे।
हम्म।
और इस तरह का घोल जब तैयार हो जाए तो हम लोग उसे कोशिश करेंगे कि अब ये रात भर रहने दिया जाए।
अच्छा।
एक रात यदि छोड़ दें या फिर 12 घंटे 24 घंटे तक हम लोग इसे यदि छोड़ दें तो उसके बाद हम इसे कपड़े से छान लेंगे।
हम्म।
यदि आप कपड़े से ना छानेंगे तो आपके स्प्रे बोतल में या स्प्रे गन में नोजल में ये जाम हो जाएगा और फिर अच्छे से स्प्रे नहीं होगा। तो इस घोल को रात भर हम लोग रखकर और अगले दिन कपड़े से छानने के बाद और फिर हम लोग इस तरह के बोतल में शामिल कर देंगे।
अच्छा हम्म। हम्म। हम्म।
जी हाँ, प्रकृति का कोई भी अवयव भोजन के लिए और पानी के लिए आप तक आता है।
हम्म। हम्म।
यदि हम लोग उनके भोजन की प्रवृत्ति को थोड़ा डाइवर्ट कर दें और उन्हें इरिटेट होने लगे और उनके लायक माहौल ना हो तो वहाँ आना शायद वो पसंद ना करे।
हम्म।
और गिलहरियों के साथ भी ऐसा ही है।
सही बात है। हम्म।
गिलहरियों को देखा गया है कि जहाँ पर सुलभ साधन है, खास करके जब आप नेचुरल गार्डनिंग करते हैं तो वो आसानी से आप तक पहुँच जाती हैं और जब टमाटर पकने लगे, बैंगन पकने लगे, सब्जियाँ आने लगे तो उस समय में नुकसान हो जाता है।
जी।
तो हम लोगों ने ये तरकीब निकाला कि एक लीटर पानी, लगभग क्वार्टर चम्मच आपको लेना है हल्दी, सॉरी यहाँ लेना है आपको हाफ चम्मच हल्दी और लेना है क्वार्टर चम्मच काली मिर्च का पाउडर।
हम्म। हम्म। काली मिर्च का पाउडर।
हाफ चम्मच हल्दी, काली मिर्च का पाउडर क्वार्टर चम्मच लेने के बाद आप इस तरह के स्प्रे बोतल में एक दिन के बाद छानने के बाद डाल देंगे और एक दिन, तीसरे दिन, पाँचवें दिन और सातवें दिन आप जहाँ जहाँ से गिलहरियाँ आ रही है, जिन पौधों में लगती है या जो आने जाने का रास्ता है, यदि आप वहाँ पर ये स्प्रे कर देंगे तो गिलहरियाँ वहाँ से डाइवर्ट होना शुरू हो जाएगी और एक समय ऐसा आएगा कि गिलहरियाँ शायद आप तक ना आएँ।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन फिर भी जैसे जैसे आपको लगे कि यह लगातार एक प्रयास है तो आप पंद्रह दिन में भी एक बार ऐसा कर देंगे तो पंद्रह दिन में ऐसा करने से गिलहरियों का वहाँ आना या उस जगह में हैबिटेट में रहना कम हो जाएगा और वो कहीं दूसरे जगह शिफ्ट हो जाएंगी।
हम्म। पौधों में अगर ये पानी जाएगा तो इससे कोई नुकसान तो नहीं है?
पौधों में चूँकि हल्दी है और काली मिर्च का पाउडर है तो आपके पौधों में बहुत ज़्यादा डायरेक्ट नुकसान नहीं होगा, लेकिन हाँ कोई भी ऐसा चीज़ जो हम लोग बहुत ज़्यादा डालेंगे तो वो ज़्यादा डालने से भी पौधों में नुकसान हो सकता है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आपका अंतराल हमने बढ़ाया हुआ है और वहीं पर करना है जहाँ पर गिलहरियों का असर बहुत ज़्यादा है।
ठीक है। हम्म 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 हम्म।
तो आपको ये करना है कि यदि गिलहरियाँ नहीं आ रही है तो आपको ये अप्लाई नहीं करना है।
हाँ। कितने दिनों में करना ठीक रहेगा?
शुरुआत दौर में यदि गिलहरियों का आतंक बहुत ज़्यादा है तो एक दिन, तीसरे दिन, पाँचवें दिन और सातवें दिन आप कर सकते हैं।
हाँ। ठीक है।
और यदि गिलहरियाँ नहीं आ रही है आपके पास तो करने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। हाँ।
और यदि आपको ऐसा लगता है कि कभी-कभार गिलहरी आती है तो आप एक दिन, सात दिन, चौदह दिन, पंद्रह दिन ऐसे करके आप कर सकते हैं।
हाँ। सर बेसिकली क्या होता है ना कि जब हम सीड्स लगाते हैं तो सीड्स खाने के लिए वो बेसिकली वो वो आती हैं और उस समय बचाना थोड़ा सा ना टफ पड़ जाता है लोगों को, देखा है मैंने।
जी।
तो उस समय भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं।
हाँ, हालांकि सीड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए अलग सीडलिंग केस बनाया जा सकता है जहाँ पर हम गिलहरियों को ना आने दें, लेकिन गिलहरियाँ जहाँ से आती है तो वो पूरे अपने कुनबे के साथ रहती है।
हाँ हाँ।
तो हम ये कोशिश करेंगे कि उनको डाइवर्ट कर दिया जाए।
हम्म।
यदि हम डाइवर्ट कर देते हैं तो फिर वो आदत उनकी बदल जाती है और फिर वो दूसरे जगह जाना शुरू कर देती है। तो नेचुरल गार्डनिंग के जो चैलेंजेस हैं, अर्बन गार्डनिंग के जो चैलेंजेस हैं, वो हम लोग लोगों का लेते हैं और जो लोग भी हमारे साथ जुड़ते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, वो सारे लोग ये करने के बाद हमें अपना फीडबैक भी देते हैं।
हम्म।
तो इस लिहाज से यदि हम बात करें कि यदि आपको ये सारी तरकीब को करने के बाद यदि कुछ अच्छा अनुभव हुआ हो तो आप ज़रूर से बताएं, यदि कोई कमी लगी हो तो भी आप ज़रूर से बताएं और हम लोग मिलकर भी एक ऐसा प्रयास करेंगे जिससे कि आपकी बागवानी और समृद्ध हो सके। घर में बहुत सारा फसल आपको मिले, बहुत सारी आपकी जो वेस्ट मटेरियल है वो सड़क पर नज़र ना आए और हम लोग ये कोशिश करें कि आसपास एक अच्छा माहौल हो जहाँ पर महसूस हो कि हम अच्छी जगह रह रहे हैं।
हम्म।
तो आप सभी का पुनः एक बार धन्यवाद देते हैं और वादा करते हैं कि अगले वीडियो में बहुत जल्दी मिलेंगे। Thank you very much, take care, नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लास्ट वीडियो बनाया था फाइव एस का फार्मूले के बारे में और गार्डनिंग ट्रेनिंग के बारे में, अगर नहीं देखा है तो उसका लिंक ना फिर से बता रहा हूँ, आई बटन पर दे रहा हूँ, जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही डिटेल में वो वीडियो बनाया था। आज के लिए बस इतना रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।